Hello friends, welcome back to Priyanka kitchen studio. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल Bihari Style में हांडी चिकन की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे मैंने यहाँ पे बिना कोई भी मसाले को पीसे हुए बना के रेडी किया है। अगर आप नॉनवेज लवर हैं तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगा, तो वीडियो को पूरे एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा मेरे चैनल को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने एक मोटे तले की हांडी ली हुई है जिसमें मैंने पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाए, यहाँ कुछ सूखे मसाले लिए हैं जिसमें एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक छोटी बड़ी इलायची ली है, चार मैंने छोटी इलायची ली है, छोटा सा मैंने जायफल का टुकड़ा, छोटी सी जावित्री का टुकड़ा, यहाँ पे मैंने सात से आठ मैंने लौंग ली हुई है, एक चम्मच मैंने यहाँ पे शाह जीरा लिया है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे दस से बारह जो है काली मिर्च के दाने लिए हैं। तेल हमारा ऑलरेडी गर्म हो गया है, अब उसमें हम इसे डाल देते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पे दो तेज पत्ते भी इसमें डाल दिए हैं और इसे हम लगभग दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर भुनेंगे जब तक इसमें से अच्छी सी एक खुशबू ना आने लगे। इसी के साथ मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है और इसे हाथ से हम इस तरह से मसलेंगे जिससे इसकी एक एक लेयर अलग हो जाए। तेल हमारा ऑलरेडी गर्म है, मसाले भुन गए हैं, अब हम प्याज को भुनेंगे। तो इसमें मैंने सारे प्याज को डाल दिया है और इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। प्याज को हमें यहाँ पे ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ हमें प्याज को गलाना है। तो प्याज को गलाने के लिए हम लगभग दो से तीन मिनट तक भुनेंगे और इसका कुकिंग प्रोसेस फास्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून नमक ऐड किया है। इसे भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसे ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। लगभग दो मिनट के बाद ये देखिए प्याज थोड़ी गलनी स्टार्ट हो गई है। अब इस स्टेज पे मैंने यहाँ पे बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ इसमें ऐड कर दी हैं और इसे भी हम इसमें मिक्स कर देते हैं और हम दोनों चीज़ों को अब साथ में भुनेंगे और जिससे हमारी दोनों चीज़ें अच्छे से गल जाएं। तो इसे हम फिर से ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद ये देखिए हमारा प्याज और लहसुन दोनों चीज़ें थोड़ी गलने स्टार्ट हो गई हैं। अब इस स्टेज पे मैंने यहाँ पे अदरक डाल दी है। तो अदरक को मैंने बारीक ग्रेट कर लिया है, उसे इसमें डाल देंगे। तो लगभग दो इंच का अदरक का टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया था और इसे इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम अब प्याज और लहसुन के साथ अच्छे से भूनेंगे। तो इसे फिर से हम ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं। दो मिनट के बाद देखिए हमारा प्याज, अदरक और लहसुन तीनों चीज़ें अच्छे से भून के रेडी हो गई हैं। प्याज भी हमारी अच्छे से गल गई है। अब इस स्टेज पे कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन टीस्पून हल्दी पाउडर, लगभग थ्री टीस्पून मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है, और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर ऐड किया है। इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। कलर अच्छा आए इसके लिए मैंने यहाँ पे टू टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे भी एक बार मिक्स कर लेते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे एक टमाटर को बारीक काट के इसमें डाल दिया है और इसे एक बार चला लेते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे चार जो है सूखी लाल मिर्च डाली है। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। इसके बाद मैंने यहाँ पे जो है दो लहसुन की स्लाइस इसमें डाल दी है और इसे डाल के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके दो मिनट तक भुनेंगे। लगभग दो से तीन मिनट के बाद मसाला हमारा भुन के रेडी हो गया है। ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो चिकन मैंने यहाँ पे एक Kg लिया है। तो एक Kg चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम उसको इसमें डाल दे रहे हैं और इसे भी अच्छे से चला लेते हैं। और चिकन को हम तब तक कुक करेंगे जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। यहाँ मैंने हाफ टेबल स्पून नमक और ऐड किया है। शुरुआत में भी मैंने नमक ऐड किया था, तो नमक उस हिसाब से ऐड करेंगे यहाँ पे। तो इसे भी एक बार मिक्स कर लेते हैं और हम चिकन को तब तक पकाएंगे जब तक ये गल ना जाए। तो मैंने तीन मिनट के लिए इसे ढक के छोड़ दिया था। लगभग तीन मिनट के बाद देखिए चिकन से अच्छे से पानी निकलने लगा है और चिकन भी हमारा गलने लगा है। एक बार इसे फिर से चला देते हैं और फिर से हम इसे दो मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। लगभग दो मिनट के बाद देखिए चिकन से अच्छे से पानी निकल गया है और हमारा जो चिकन है वो भी ऑलमोस्ट गल गया है। चिकन भी गल के गल, गल के रेडी हो गया है। अब इसी स्टेज पे इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने डेढ़ टेबल स्पून जो है चिकन मसाला ऐड किया है। चिकन मसाला किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। अब हम चिकन मसाले को इसके साथ अच्छे से भूनेंगे और अभी हम ढकेंगे नहीं और लगभग दो से तीन मिनट तक हम इसे भूनेंगे। जैसे ही ये भुन जाए उसके बाद हम इसमें ग्रेवी लगाएंगे। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पे गर्म पानी ऐड किया है लगभग ढाई सौ एम एल। तो इसे एक बार मिक्स कर देते हैं। यहाँ मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं थोड़ा पानी इसमें और ऐड करूँगी। ये देखिए थोड़ा सा और ऐड कर देती हूँ। अब एकदम परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी हो गई है। इसे एक बार मिक्स कर देते हैं। चिकन हमारा ऑलरेडी गल चुका है तो हमें सिर्फ इसे दम पे पाँच से सात मिनट तक रखना है। तो एक गूँथा हुआ आटा लेंगे और इसे हम इसे अच्छे से चारों तरफ से सील कर देंगे। इसे हमें सिर्फ पाँच से सात मिनट रखना है, इससे ज़्यादा देर तक हम बिल्कुल भी नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। चिकन हमारा ऑलरेडी कुक हो चुका है तो सिर्फ हमें इसे थोड़ी देर दम पे रखना है जिससे इसकी ग्रेवी भी अच्छे से कुक हो जाए। लगभग सात मिनट हो गए हैं, ये हमारा कुक होके रेडी हो गया है। फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब इसे हम एक नाइफ़ से अच्छे से कट करके इसे हटा देते हैं इसका कवर को।
ये देखिए बिल्कुल अच्छे से कितना परफेक्टली कितना अच्छा कलर आया है इसका। ये देखिए पास से मैं दिखा रही हूँ कितना अच्छा इसका कलर आया है। एक बार चला के भी मैं देख लेती हूँ। चिकन हमारा पूरा अच्छे से गल गया है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल सही आई है। मैं आपको चिकन का पीस भी एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से ये गला हुआ है और इसकी ग्रेवी भी देखिए कितनी अच्छी परफेक्टली कुक हो गई है, कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है, जबकि हमने कुछ भी चीज़ इसमें पिसा नहीं था। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डाल देते हैं और इसे किसी भी रोटी चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं आप। एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। बस इसमें कुछ ख़ास बातों का ध्यान देना है कि जब भी आप किसी मिट्टी के बर्तन में खाना बनाएं तो हमेशा एक लकड़ी के स्पैचुला का यूज़ कीजिएगा। और सेकंड थिंग, हमेशा लो फ्लेम पर इसे कुक कीजिएगा क्योंकि इसका जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा इवन रहता है चारों तरफ, तो सारी चारों तरफ से जो है वो कुकिंग होती है। तो इसलिए अगर आप हाई फ्लेम पे इसे कुक करेंगे तो जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि हमेशा लो फ्लेम पे बनाइए और बना के ट्राई कीजिए। मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसे बनी। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.